ओम स्रीगनिस साइड में दोस्तों आप सभी का हमारे शुरूरूप चैनल में बहुत बहुत स्वागत है मित्रों मेश रासी वाले जातकों के लिए ये वीडियों बहुत इंपोर्टेंट बहुत इखास होने वाली हैं क्योंकि अगले तीन दिनों में अंदर किस प्रकार से आपके जीवन में धन वर्सा होगा किस प्रकार आपके जीवन में आपको धन दोलत की प्राप्ति होंगे और आप लगातार किस प्रकार तरक्की की राह पर चल पड़ोगे आपको बताएंगे पहले से ही इन बातों के बारे में तथा आपको बताएंगे कि आप किस प्रकार लाव कमा सकते हैं बैपार बैवसाय में तरक्की कर सकते हैं समाज में अपनी अलग चभी अलग पहचान किस प्रकार अस्तापित कर सकते हैं और लगातार इस वीडियो में बने रहें आपको उन सभी बातों के बारे में बताएंगे जो आपके बैवसाई आर्थिक और आपके जीवन में आपको तरक्की दे सकता है आपका पारिवारिग जीवन में कौन से खुसिया आएंगी करियर जॉब और विजनस के शेत्र में आपको कौन सा लाभ मिलेगा आर्थिक की स्थित्यों में किस प्रकार परिवर्तर होंगे आपके रासी के स्वामी किस प्रकार आपका सहयोग करेंगे और किस प्रकार धंदूलत की प्राप्ती होंगे मत्रों सेहत के हिसाव से भी आपका दन कैसा रहेगा आपको पेट से समंदित कोई विमारी है तो उनसे भी अगले तीन दिनों में आपको सुरकारा मिल सकता है विवार के साथ आपको जादा से जादा समय व्यतीत करने का मौका मिलेगा इस वीडियो का कोई सभी पाट आपको अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक अवस्य करें और इस वीडियो में कमेंट वॉक्स में यह माता दे लिखें घर में आपका उत्सभ हो सकता है घर में आपका कोई पूराना प्रोजेक्ट भी दुबारा मिल सकता है और अगले तीन दिनों के अंदर आपके तनाव में चल रही परिशानिय भी दूर हो सकती हैं नौकरी के लिए आपका जीवन वेतन में विर्दी और परमोसन कर सकता है नित्रों हनुमान जी की खृपा से आपके लिए आने वाला समय बेहादी बहदी इस बएहने वाला है कारों में मिले सफलता के कारण आपके उस्चन में विर्दी हो सकती है आर्टी ग्रूप से आप मजबूत होंगे, आपके आर्टी की सित्या बहुत जल्द बदलने वाली हैं, आप अपने जीवन में अपने विरोधियों पर भी बिजय को फ्राप्त कर सकते हैं, विद्यार्टियों के लिए समय बेहती फलदाई रह सकता है, आपको पैसे जुलोड आप अपने प्रेम प्रसंग में हैं, उनके लिए आने वालस में अच्छा रहेगा, आपको कोई सुभतमाचार मिल सकता है, धन्से समंदित मामल में भी आपको सफलता मिल सकते हैं, नौकरी कर रहे लोगों को मुनाफ़ा हो सकता है, आप बिजनस के चित्र में भी दिन दूगली रात चोगने तरफ की हासिल कर सकते हैं, इसके साथ ही आप अपने जीवन में धिन कवरी को फ्राप्त करने के मौके फ्राप्त होंगे, आपको विसेश रूप से अगर कहीं पैसे लगाने की यूजना है, तो आप अच्छी तरसे सोचे समझे, तभी आप किसी जगा नए निवेश करें, न था आप इसमें निवेश को त्याग दें, मित्रों हनुमान जी की क आप अपने मानसी को जनों को कम कर सकते हैं, आपके जीवन में इस समय लंबे समय से परिसानियों से चली आ रहे हैं, आपको छुटकारा मिल सकते हैं, आज इक के दिन मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप में सकरात्म कुर्जा का प्रभाव हो सकता है, और आपके से नए कामकाजों को नए सीरे से करने की कोशIST कर सकते हैं, जो की आपके लिस्चुब और का प्रिलापकारी हो सकता है, मत्रों आप लोगो को बताना चाहेंगे कि अगर आप अविवाहित हैं, तो भगवान हनुमान जी की किर्फ़ा से अविवाहितों को विवा का प्रिस्ताव प् प्रूले वाले हैं आप लोगों के उपर भगवान विश्णू जी का असरबाद बना रहेगा जिनके कारण आपके घर प्रिवार में सुक्सान्ती भरी माहोल रह सकता है आपको परिवारिक जिम्मेदारों को पूरा करने के मौके भी प्राप्त होंगे आपको किस्मत के वलब यार्ति ग्रूब से आपका यस में बहुत अच्छी अवदी को लाने वाला है आप बैपारी वर्गवी वान्चित प्रणाम को प्राप्त कर सकते हैं आप अपने कारिशित्र में अपने लिए अलग जब अलग छबी बना सकोगे और आपके जीबन में आपको अनुकुल और प्रतिकुल दोनों तरह के लम्हों की प्राप्ति अवस्य होंगे समाधिक लोग प्रियता प्राप्त करने का सुबहे आपको संकेत मिल रहे हैं आपको कोई सुबसमाचार प्राप्त हो सकता है परिवार में साधी या बच्चे का जन्म हो सकता है खेल प्रेमियों को भी अप आपको बताना चाहेंगे कि आपको अपने प्रेम समंदुकों मदबूत करने के मौके भी अवस्य प्राप्त होंगे मातारानी की गिल्पासें चात्र भी अच्छा परदर्शन कर सकते हैं। जो आपके लिए आराम दायक हो सकता हैं आपके जीवन में आपको खुशियां भी प्राप्त हो सकते हैं। परन्तु आप लोगों को अपने स्वास्त का ध्यान जरूर रखना चाहिए। आपका स्वास्त थोड़ा सा व्याकुलिया थोड़ा सा आपको प्रिसान दायक हो सकता हैं। ऐसे में थोड़ा सा धैर रखें, दैनिक कार भी आसानी से संपन होंगे। वैवसाइक संद्रव में आपका यसमें मुत्कृष्ट हो सकता हैं। आपके पास काम करने और नए लोगों से मिलने के लिए कुछ नए प्रोजेक्ट भी हो सकते हैं। आपके जीवन में आपको थोड़ी बहुत मुसीवतों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में आप तोनों के विद्ध में सुहादर बने रहने की मिसेज जरूरत रहेंगे। आप दूसरों के साथ अपने वेवार को भागय साले बना सकता हैं। दूसरों के साथ आप अपने समन्दों को बेतर रखनी की अवस्य कोसिस करें। आपके लोग प्रियता भी हासिल होंगे। तता आपके जीवन में बहुत बड़ी खुसकबरे। आपको प्राप्त होने बाली हैं। आप अविजात वर्ग की फ्रिष्ट भूमी की महिला से लाब की प्राप्ती कर सकते हैं। सुआश्ट के समन्द में आपको अधिक ध्यान रखने की जरूरत रहेंगे। आप सरदीखा से अस्तमार आँकों के सिकायतों से पीडित हो सकते हैं। ऐसे में थोड़ा सा धहरे रखें। आप अपने घाटों को रोकने के लिए अटकलों से दूर रहना आपके लिए काफी आवस्तक हो सकता है। पारिवारिक जीवन भे आपका संतोस प्रद रह सकता है। मित्रों मेश रासी के जात्कों को बताना चाहेंगे। कि मातारानी की गिर्पा से कानून, लिंकांकन और अभ्यास करने वाले जात्कों को अधिक सफलता प्राप्त होंगे। आपके लिए घर में और कार्याले दोनों में आपको कटिन समय का सामना करना पड़ सकता है। किन्तु सुप परिछेप में भी आपको काफी सुकद और अच्छे प्रिणामों की प्राप्ती अवस्य होंगे। आपके सोचने, समझने और आपके एक्चा सकती में ब्रोत्री करने के विशेस मोके भी आपको अवस्य प्राप्त होंगे। आपके से नए कामकाज में सरलगन हो सकते हैं, नए कामकाज को पूरा करने के वहत्रिन मों के भे प्राप्त कर सकते हैं, आप अपने दैनिक दिंचरिया को काफी प्रिवर्तन कर सकते हैं, आपका अधन वहत्र बनें, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमाता दे अवस्य लिख आपका दन सब हो मंगलकारी हो जैमा विंद वासने